हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है आपके अपने ही चैनल Target win fantasy में। तो यहाँ पर इस वीडियो में आप देख रहे हैं सेंट लूसिया टी टेन ब्लास्ट का जो थर्टीन मैच खेला जाने वाले है यहाँ पर M R S versus V F N R के बीच में, तो उस मैच के प्रीव्यू। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं डेट टाइम वेदर वेन्यू और पिच बोर्ड के बारे में। उसके साथ यहाँ पर एवरेज स्कोर क्या रहने वाला है और टोटल मैचेस कितना खेले गए हैं, उनमें से बैटिंग फर्स्ट कितने जीते, बैटिंग सेकंड कितने जीते और लास्ट पाँच टी टेन मैचेस की स्टैट्स और टॉस होने के बाद यहाँ पर टीम्स क्या करना पसंद करता है और आज की मैच PREDICTION। साथ में यहाँ पर देख लीजिए दोनों टीम के प्रॉपर प्लेइंग सही विथ प्रॉपर बैटिंग ऑर्डर, साथ में प्लेयर स्टैट्स हम, हम यहाँ पर बात करेंगे। उसके साथ स्मॉल लीग के कैप्टन और वाइस कैप्टन के choice and grand league picks, grand league small league में आप कौन कौन से प्लेयर को पिक कर सकते हो, तो सारे बात हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पर आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिए ताकि आपको एक एक पॉइंट अच्छे से समझ आए और आप एक अच्छी टीम बना पाए। साथ में देखिए अगर आप जो टीम के साथ हम खेलते हैं विनिंग टीम के साथ, वो टीम अगर आपको चाहिए तो आप हम ये हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम में जाइए, वहाँ पर at the rate Target fantasy लिख के सर्च कीजिए और वहाँ पर ज्वाइन बटन पर क्लिक करके आराम से वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए। अगर आपको लिंक चाहिए तो लिंक आपको मिल जाएगी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर डिस्क्रिप्शन पर जाइए, वहाँ पर लिंक में क्लिक करके आप आसानी के साथ वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए। तो चलते अभी मैच की तरफ। मॉन्डिपो स्टार्स वर्सेस व्यूक्स फोर्ट नॉर्थ राइडर्स के बीच में ये मैच खेला जाने वाला है। यहाँ पर आज रात को नौ बज के पंद्रह मिनट पर ये मैच होगा। तो थोड़ा सा यहाँ पर क्लाउडी वेदर रहने वाला है। Darren Sammy national cricket stadium यहाँ पर वेन्यू रहेगा। देखिए लास्ट दो दिन का यहाँ पर जो पहला टी टेन हुआ है, मतलब सेंट लूसिया का जो पहला टी टेन हुआ है नौ बज के पंद्रह मिनट पे, तो दोनों मैच यहाँ पर अबंडन हो गए हैं बारिश के कारण, मतलब बैड वेदर थी। तो इसलिए इस मैच में मैच में पहले आपको पहले थोड़ा सा वेदर कंडीशन के बारे में अच्छे से न्यूज़ होना चाहिए। तो आप telegram channel के साथ ज्वाइन होइए, वहाँ पर हम हर एक न्यूज़ डिटेल में डाल देते हैं, तो वहाँ से आप कलेक्ट कर लीजिए। बात करते हैं पिच रिपोर्ट की। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा बॉलिंग फ्रेंडली पिच रहने वाला है। एवरेज स्कोर यहाँ पर बनते हैं सेवेंटी फाइव से लेकर एटी तक। और लास्ट बारह मैचों में यहाँ पर देखिए चार मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता और छः मैच यहाँ पर बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने जीता और दो मैच यहाँ पर अबंडन हो गया है बारिश के कारण। बात करते हैं लास्ट पाँच मैचेस की, यहाँ पर एवरेज टोटल स्कोर एवरेज क्या बना है सेवेंटी फाइव और एवरेज फास्ट इनिंग्स का इनिंग्स का स्कोर है यहाँ पर एट्टी। टोटल विनर्स देखिए टॉस विनर्स की बात करते हैं, बॉलिंग फर्स्ट यहाँ पर सिक्सटी परसेंट पसंद करते हैं और बैटिंग फर्स्ट पसंद करते हैं फोर्टी परसेंट। और आज की मैच PREDICTION की बात करें, यहाँ पर देख लीजिए M R S fifty two percent जीतने की चांसेस है और V F N R forty eight percent जीतने की चांसेस है। तो बात करते हैं M R A, M R S की प्रॉपर प्लेइंग से, यहाँ पर क्या रहने वाले with batting order. Christian Charlie opening करेंगे विथ सबीनस एमानुएल के साथ, जो विकेट कीपिंग ऑप्शन का आपको मिल जाएंगे। नंबर तीन पर आएंगे क्रेग एमानुएल, बहुत ही अच्छे प्लेयर है। रोहन लेसमंड, ये भी मतलब पहला सीजन बहुत ही अच्छे खेला था, अभी तक तो इस टीम का कोई मैचेस नहीं हुआ, तो इसलिए अभी कितना कैसा फॉर्म है तो ये हम कह नहीं सकते। नंबर पाँच पर आएंगे के गैस्टन, नंबर छः पर यहाँ पर हैजल चार्ली, सात नंबर पर आएंगे यहाँ पर सोनी एडवर्ड्स, नंबर आठ पर मार्कलिन सिल्वेस्टर, नौ नंबर पर डी हेनरी, नंबर दस पर के हेनरी, ब्रैंडन बाइसर यहाँ पर नंबर ग्यारह पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर एम आर एस की तरफ से कौन कौन से प्लेयर दो ओवर करके बॉलिंग डाल सकते हैं एक बार देख लीजिए। क्रेग एमानुएल है, के गैस्टन, एम सिल्वेस्टर, एडवर्ड्स और साथ में यहाँ पर डी हेंडी और के हेंडी, इन दोनों में से कोई एक दो ओवर डालेंगे। और यहाँ पर देख लीजिए कौन कौन से प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग का मास्ट पिक रहने वाले हैं। सी चार्ली, एमानुएल, लेसमंड, गैस्टन, सिल्वेस्टर और डी हेंडी। तो ये छः प्लेयर्स आपके लिए बहुत ही बड़े पिक रहने वाले हैं स्मॉल लीग में। चलते हैं यहाँ पर वी एफ एन आर की तरफ। यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर के साथ साथ प्रॉब्लम प्लेइंग से देखेंगे और साथ में लास्ट मैचेस की स्टैट्स भी देखेंगे। देखिए रिक मोजेस यहाँ पर ओपनिंग करेंगे जूनियर पीटर के साथ, जो कि है विकेट कीपिंग सेक्शन में। नंबर तीन पर आएंगे रिची रॉबर्ट, चार नंबर पर आएंगे क्यूट एडवर्ड, नंबर पाँच पर यहाँ पर ए आई प्रिंस, छः नंबर पर एडनेल सेक्सियस, नंबर सात पर यहाँ पर डियोन डियोनड्रे टेलर, नंबर आठ पर हिलारियन स्मिथ, नंबर नौ पर यहाँ पर देखिए डेक्स्टर सलमन आएंगे, दस नंबर पर आएंगे यहाँ पर सी फ्रांसिस, नंबर ग्यारह पर यहाँ पर के मैक्सिमिन। तो थोड़ा सा स्टैट्स की बात करते हैं, यहाँ पर देख लीजिए रिक मोजेस की बात करें लास्ट दो मैच में यहाँ पर सत्रह रन पच्चीस रन बनाया है और दो विकेट निकाला है लास्ट मैच में। जूनियर पीटर की बात करें सत्ताईस रन साथ में ग्यारह रन। और रिची रॉबर्ट यहाँ पर देखिए बैटिंग में अच्छा नहीं किया, लेकिन दोनों मैच में ही यहाँ पर एक विकेट और दो विकेट, टोटल तीन विकेट निकाला। की रोडर ये भी अच्छे टच पर है, दो मैच में अठारह अठारह करके टोटल छत्तीस रन बनाया है। और बाकी किसी का अभी तक उतना कुछ खास कंट्रीब्यूशन नहीं है, सिर्फ यहाँ पर हिलारियन स्मिथ जो है एक विकेट निकाला है। तो यहाँ से देखिए कौन कौन से प्लेयर आपके लिए मस्ट पिक रहने वाले हैं स्मॉल लीग पर। रिक मोजेस है, जूनियर पीटर है, Richie Robert, cute Edward, Hilarion Smith और यहाँ पर डेओनड्रे टेलर। तो ये छः प्लेयर्स आपके लिए बहुत ही बड़े पिक रहने वाले हैं। यहाँ पर आपके लिए अच्छे पिक ये छः प्लेयर्स बन जाएंगे। तो चलते हैं अभी एसएल और मतलब एसएल की कैप्टन और वाइस कैप्टन की चॉइस की तरफ। देखिए यहाँ पर रिक मोजेस है, रिची रॉबर्ट्स है और क्यूट एडवर्ड है। तो ये तीन प्लेयर आपके लिए टॉप कैप्टन और वाइस कैप्टन की चॉइस बन जाएंगे। जहाँ पर ग्रैंड लीग पिक में आप देख सकते हैं हिलारियन स्मिथ है, जूनियर पीटर है, डेक्स्टर सलमन है, डेंड्रो टेलर है। तो ये चार प्लेयर्स आपके लिए ग्रैंड लीग पिक में अच्छा रहने वाला है। तो देखिए ग्रैंड लीग में आपको यहाँ पर हमने एक ही बात बताना चाहूँगा कि अगर आप ग्रैंड लीग खेलना चाहते हो वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा टीम्स के साथ ज़्यादा कॉम्बिनेशन लेके ज्वाइन कीजिए, क्योंकि देखिए ग्रैंड लीग पर बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटिशन है। तो इसलिए आपके पास जितना ज़्यादा कॉम्बिनेशन होंगे आपके जितना जीतने की चांसेस उतना ही बढ़ेंगे। जैसे कि आपको क्या करना है, पहले आप ग्यारह प्लेयर्स को लेके एक स्मॉल लीग का अच्छा टीम बनाओ, फिर वहाँ से एक सेफ कैप्टन और वाइस कैप्टन को चॉइस करो। जैसे कि हमने यहाँ पर तीन चॉइस दे के रखा है, इनमें से आप दो को चूज़ कर सकते हो। उसके बाद आप ग्रैंड लीग पिक्स में जाइए, वहाँ से कोई दो प्लेयर्स को लेके हर एक टीम पर रोटेशन करते रहो। दो या तीन या एक, आपको जितने चाहिए उतने लेके आप यहाँ से रोटेशन करते हुए बीस टीम बना लो, तभी जो आपको जितने मतलब जीएल जीतने की चांसेस बढ़ेंगे। नहीं तो आपके पास मतलब अगर आप स्मॉल लीग का टीम लेके यहाँ पर ग्रैंड लीग में घुस जाते हो तो आपको वहाँ पर कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला, बिल्कुल फ्लॉप जाने वाला है वो टीम। क्योंकि देखिए स्मॉल लीग का टीम लेके हर कोई यहाँ पर ग्रैंड लीग खेलने आएंगे, तो इसलिए फ़ायदा नहीं होगा। तो फिलहाल एक स्टैट्स एनालिसिस की बात, अभी चलते हैं ड्रीम की तरफ। वहाँ पर हमने एक डेमो टीम बना के आपको दिखाएंगे। तो चलते हैं ड्रीम की तरफ।
विकेट कीपिंग ऑप्शन को तीन प्लेयर मिल जाएंगे, बस सी फैनिस, ए सिमोनुएल और जे पीटर। यहाँ पर सबसे बढ़िया चॉइस जो स्मॉल लीग का स्मॉल लीग के लिए रहने वाले वो है जे पीटर। आप चाहे तो एस इमानुएल के साथ ट्राई कर सकते हो, लेकिन सी फैनिस आपके लिए ग्रैंड लीग पर अच्छा पिक रहने वाला है। बैटिंग ऑप्शन पर देख लीजिए, यहाँ पर डिस्केट नहीं खेल रहा है, अगर खेले तो हमको टेलीग्राम पर इन्फॉर्म कर देंगे टॉस से पहले, टॉस के बाद। आर मोजेस यहाँ पर हमारी टीम पर रहेंगे, सी चार्ली उईद यहाँ पर रहेंगे हमारे टीम पर, आर लेसमोंट। तो यहाँ पर देखिए के मैक्सिमिन, डी सलोमन और डी टेलर जो तीन प्लेयर्स है, ये आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए अच्छे चॉइस बन सकते हैं। एस ऑगस्ट अगर खेले तो ये भी आपके लिए स्मॉल लीग का बड़े पिक बन जाएंगे, क्योंकि प्लेयर अच्छा है, पिछला सीजन अच्छा किया था। तो फिलहाल ये तीन टॉप ऑप्शन हमारे टीम पर रहने वाले हैं बैटिंग सेक्शन की तरफ से। ऑलराउंडर सेक्शन पर देखिए यहाँ पर सी एमानुएल, आर रॉबर्ट, यहाँ पर के एडवर्ड और और यहाँ पर और एक सेव ऑप्शन एस एडवर्ड। देखिए एस एडवर्ड का सिलेक्शन कम है, लेकिन दो बार बॉलिंग भी मिल रहा है, तो इसलिए ये हमारे टीम पर रहने वाले हैं। देखिए आपको टी टेन लीग्स पर ज़्यादातर क्या करना है, जितने ज़्यादा हो सके आप ऑलराउंडर्स को अपनी टीम पर पिक करना, क्योंकि देखिए ऑलराउंडर आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों तरफ से पॉइंट्स देके जिता सकता है। जैसे कि आप एक बैट्समैन को ले लिए, वो आपको सिर्फ बैटिंग से पॉइंट्स देंगे, एक बॉलर्स को ले लिए वो सिर्फ आपको बॉलिंग से पॉइंट्स देंगे, लेकिन एक ऑलराउंडर आपको दोनों तरफ से पॉइंट्स देके जिता सकता है। तो इसलिए हमारा टीम पर फिलहाल चार ऑलराउंडर रहने वाले हैं, एच चार्ली, के हेनरी और ए प्रिंस, के गैस्टन आपके लिए ग्रैंड लीग पर अच्छा रहने वाले हैं। सिलेक्शन बहुत ही कम है, आप चाहे तो थोड़ा सा रिस्क लेके ग्रैंड लीग में इनका इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। बॉलिंग ऑप्शन की बात करते हैं एक बार देखिए यहाँ पर एम सिल्वेस्टर, एच स्मिथ और ई सेक्सियस, ये तीन प्लेयर्स हमारे टीम पर रहने वाले हैं। यहाँ पर डी हेनरी है और बी बाइसर है, तो ये आपके लिए ग्रैंड लीग में अच्छा चॉइसेस बन सकते हैं। फिलहाल बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की। देखिए यहाँ पर हमारा टीम का कैप्टन रहने वाले हैं आर मोजेस और वाइस कैप्टन यहाँ पर रहेंगे आर रॉबर्ट। मतलब जो दो बिल्कुल सेफ ऑप्शन है वो हमारे टीम पर कैप्टन और वाइस कैप्टन रहने वाले। आप यहाँ से के डॉट के साथ भी ट्राई कर सकते हो, अभी सेव करके आपको दिखा देता हूँ, उसके बाद यहाँ पर बात करेंगे कौन कौन से अदर्स ऑप्शन है। देखिए यहाँ पर जे पीटर है विकेट कीपिंग सेक्शन पर। बैटिंग में यहाँ पर देखिए सी चार्ली है, आर लेसमंड है, आर मोजेस है, तीन टॉप ऑप्शन हमारे टीम पर रहने वाले हैं। R Robert, C Emmanuel, K Edward, S Edward, ये चार ऑप्शन हमारे टीम पर ऑलराउंडर सेक्शन में रहने वाले हैं। ई सेक्सियस, एच स्मिथ और एम सिल्वेस्टर यहाँ पर तीन टॉप ऑप्शन जो कि बॉलिंग सेक्शन पर रहने वाले हैं। यहाँ पर हमारी टीम का जो सेफ कैप्टन है बिल्कुल देखिए आर मोजेस और सेफ वाइस कैप्टन है यहाँ पर आर रॉबर्ट। तो आपको अगर थोड़ा सा अलग करना है स्मॉल लीग पर तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर सी एमन के साथ वाइस कैप्टन में जा सकते हो और यहाँ पर सी चार्ली के साथ भी जा सकते हो, क्योंकि देखिए ओपनिंग कर रहा है तो आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन बन जाएंगे। थोड़ा बहुत स्कोर कर जाए तो आपको वन साइड विन करवा सकते हैं। और बात करते हैं अभी ग्रैंड लीग की, तो ग्रैंड लीग में आपको क्या करना चाहिए, J Peter, S Edward, K Edward, obviously C Emmanuel, R Lesmond, तो ये पांच प्लेयर के साथ आप बिल्कुल एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन जा सकते हो। लेकिन तभी आपको क्या करना पड़ेगा, स्मॉल लीग का जो सेफ कॉम्बिनेशन है वो कॉम्बिनेशन के साथ ही जाना पड़ेगा, क्योंकि देखिए आप तो दो तरीके का रिस्क ले सकते हो, एक है कैप्टन वाइस कैप्टन के ऊपर रिस्क ले रहे हो तभी प्लेयर्स को कॉन्स्टेंट रखना चाहिए, और एक है प्लेयर्स के ऊपर रिस्क लेके कैप्टन वाइस कैप्टन को कॉन्स्टेंट रखना चाहिए। लेकिन दो तरीके का रिस्क अगर आप एक टीम पर ले रहे हो तो तभी जाकर आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला। तो ऐसे करके आप ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन बनाइए जैसे हमने अभी आपको बताया। और आप क्या कर सकते हो, तीन बॉलर्स में से कोई एक को ड्रॉप कर दिया और एक रिस्की पिक को ले लिया। ऐसे करके आप ग्रैंड लीग का थोड़ा सा अलग अलग कॉम्बिनेशन बनाकर ज्वाइन कीजिए। तो फिलहाल ले गए ये रहे हमारा स्मॉल का डेमो टीम। फाइनल टीम आपको मिलेगी हमारे telegram channel पर, लिंक मिल जाएंगे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आप डिस्क्रिप्शन पर जाइए, वहाँ पर लिंक है, तो लिंक में क्लिक करके आप डायरेक्ट हमारे चैनल के साथ ज्वाइन हो सकते हो। तो चलिए देर किस बात की, अभी ज्वाइन करो हमारा Target win fantasy telegram channel. वहाँ पर हमने जो सारे लगातार क्लीन स्वीप हो रहा है सेंट लूसिया टी टेन का, हमने पूरे वहाँ पर विनिंग रिजल्ट्स डाल के रखा है, पिन किया हुआ है। आप जाइए, जाके वहाँ पर चेक कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो यहाँ पर लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। अगर चैनल पर नए हो तो यहाँ पर सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि आने वाले सारे वीडियो सबसे आप तक पहले पहुँच जाए। और एक अच्छा सा टीम अच्छा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best.